एक प्रकार से नई उर्जा युवा उर्जा और कुछ कर्क गुजर्ने के इरादे वाली लोगसभा है और आजादी का अम्रित बहुत सो के बाद का ये पहला चुनाव है और एक प्रकार से ये वो 25 वर्ष है जो हमारे अम्रित काल के 25 वर्ष है और जो 2047 देश जब आजादी की शताब्दी मनाता होगा एक प्रकार से उन सपनों को साकार करने एक बहुत महत्वपुन पड़ाव ये अठारवी लोकसबा है साथ्यों एंडिये सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने का देश वास्यों ने आदेश दिया है आउसर दिया है मैं देश वास्यों का फिर से एक बार ये आउसर देने के लिए रदय से आभार व्यक्ते करता हूं और मैं देश वास्यों को विश्वास देता हूं कि पिछले दो टम में जिस गती से देश आगे बढ़ा है समाज के हर क्षेत्र बें परिवर्तन साफ साफ नजर आ रहा हैं पचीस करोड लोगों का गरीबी से भार आना ये अपने आप में हर भारतिये के लिए बड़ा गर्व का विश्वास दिलाता हूं कि अठारवी लोगसभा में भी हमारे पांच साल के कारकाल में भी हम उसी गती के साथ उतने ही समर्पन भाव से देश की आशा अकांशाव को पूर्ण करने में कोई कमी नहीं रखेंगे आज सुबह NDA की मिटिंग हुई थी NDA के सभी साथियों ने मुझे फिर से एक बार इस दाइत्व के लिए पसंद किया है और सभी NDA के साथियों ने राश्पती जी को इसकी जानकारी दी और राश्पती जी ने मुझे अभी बुलाया था और मुझे प्रधान मंत्री डगिंजिनेरेटर के रूप में काम करने एक निवन्त निवक्ति दी है और मुझे शपत समारों के लिए और मंत्री परिशद के सदस्यों के सूची के लिए उन्होंने सूचित किया है मोटे तोर पर मैंने राश्पती जी को कहा है कि हमें नव तारिक शाम को सुविदा रहेगी अब बाकी डिटेल तो राश्पती भवन वर्काउट करेगा और हम तब तक मंत्री परिशद की सूची राश्पती जी को सुप्रत करेंगे उसके बाद सपत समारों होगा साथियों सरकार ंडीय की एक प्रकार से एंडीय बान एंडीय टू अन एंडीय थ्री यह एक निरंतरता है और हमारे संकल्पों को ले करके सूश आशन के प्रति हमारी प्रतिवत्ता को ले करके और देश के सामान ने जन के सपनों को पुरा करने के प्रयास के रुप में इस नरंतरता को हम और अधिक उर्जा के साथ और अधिक व्यापक विजन के साथ आगे बढ़ाएंगे और समय सिमा में लक्षों को प्राप्त करने का हमारा प्रयास रहेगा 2014 में मैं बहुत नया था, मुझे अब एक लंबे समय तक इस कायरका अनुभव मिला है, मारी टीम को अनुभव मिला है, और इसलिए हमारे लिए अब कुरंत ही काम को आगे बढ़ाना बहुत ही सरल रहने वाला है, और इस अनुभव का लाभ भी देश की सेवा करने में मिलने व जो चबी बनी है, दुनिया के लिए एक विश्व बंधू के रूप में भारत उभरा है, इसका मक्सिमम एडवांटेज अब शुरू हो रहा है, और मुझे पक्का विश्वात है कि पांच वर्ष वैश्विक परिवेश में भी भारत के लिए बहुत उप्योगी होने वाले दुनिया अनेक संकटों से गुजर रही है, अनेक कनावों से गुजर रही है, अनेक आपदाओं से गुजर रही है, ऐसी विकट परिसतिती दुनिया ने बहुत लंबे अर्शे के बाद देखी है, हर देश इन सारी समस्याओं के बीश अपने आपको बचाए रखना बढ़ाते रहना चुनोतियों का डगर डगर पर सामना कर रहा है हम भारत वाले रोग हम भारत वासी खुद नशीब हैं कि इतने बड़े संकटों के बावजूद भी हम आज विश्व की सबसे तेज गती से बढ़ने वाली एकोनोमी के रूप में जाने गए हैं ग्रोथ के विशे में भी दुनिया में हमारी भावाई हो रही है अब एक स्टेबल गवर्मेंट मिलने के कारण और परिचित व्यवस्था और नेतृत मिलने के कारण दुनिया का भारत के प्रती रुजहान भारत के प्रती उनका आना बहुत तेज गती से होने वाला है और मुझे विश्वास है कि देश के सभी राज्यों को इसका लाब मिलेगा देश की युवाँ पीड़ी को सबसे ज़्यादा लाब मिलेगा विकास के नए उचाईयों को छूने में एक वैश्विक भागीदारी का मातावरण आने वाले पात साल में बनने वाला है तो इसी संकल्पों और आदर्सों के साथ हम आगे बढ़ेंगे मैं राश्पति जी का रदय से आभार वेक्त करता हूँ कि बहुत बड़े महत्वपूंदाईत्व के लिए उन्होंने मुझे निमंत्रित किया है आप सबका भी दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद तैंक्यू